खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
बीजेपी और सहयोगी दल नागरिकता संशोधन बिल को राज्यसभा में पास करा लेने का दावा कर रहे हैं और विरोधी इसे फेल करने की जुगत लगातार लगा रहे हैं। ऐसे में दोनों के विरोध की एक झलक संसद से पहले आप भी सुनिए और हो जाइए इस मुद्दे पर बिल्कुल अपटूडेट।
CitizenshipAmmendmentBill राज्यसभा में भी अच्छे संख्या से बहुमत से पारित होगा और भारतीय जनता पार्टी की हमारी संख्या बल पहले की तुलना में, एनडीए की संख्या बल पहले की तुलना में काफी बढ़ गया है। इसके अलावा कई क्षेत्रीय दलों का समर्थन इस बिल को प्राप्त है, तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी सरकार के द्वारा, एनडीए सरकार के द्वारा लाया गया ये बिल राज्यसभा में पारित होकर कानून बनने के लिए इंतजार कर रहा है।
ये बिल संविधान के विरोध में है। ये बिल जो भारत, जो जिस संवैधानिक ढांचे में जो स्वतंत्र भारत जन्म हुआ है, उस संवैधानिक ढांचे के खिलाफ है। डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर के खिलाफ ये बिल है, स्वामी विवेकानंद के खिलाफ ये बिल है, महात्मा गांधी के राम राज्य के खिलाफ ये बिल है। देखिए, आपने लोकसभा में देखा कि न सिर्फ कांग्रेस पर विभिन्न विपक्षी दल इस बिल के विरोध उन्होंने वोट दिया, इस बिल के विरोध उन्होंने बात कही। आने वाले समय में देखेंगे कि राज्यसभा में भी हम इस प्रकार से एकजुट होकर इस बिल का विरोध करेंगे।
देखिए, विपक्ष की कमर टूट चुकी है, उसकी जो एक नैतिक जिम्मेदारी थी उसमें विपक्ष को हार हो गई है। सरकार का विरोध करने के नाम पर विपक्ष कुछ ऐसे मुद्दों पर विरोध कर रहा है जिससे उसकी बची खुची विश्वसनीयता समाप्त हो रही है। एक तुष्टीकरण की राजनीति की एक सीमा होती है और विपक्ष का काम सरकार का विरोध करना होता है। ऐसे अनेक मुद्दे हैं जहां सरकार का विरोध कर सकते हैं, लेकिन जो जिम्मेदारी राष्ट्रीय जिम्मेदारी है और जो ऐतिहासिक उत्तरदायित्व हमारा है, उस जिम्मेदारी और उत्तरदायित्व का विरोध करना मुझे लगता है विपक्ष के द्वारा अपने पैर में कुल्हाड़ी मारा जा रहा है।
हमारा मत स्पष्ट है, हमने विरोध किया। अब राज्यसभा में आना है। राज्यसभा में हमारा प्रयास होगा कि सभी राजनीतिक दल विपक्ष में हैं वो, अ, एक होकर वो उसको पास ना होने दें और कोशिश ये होगी कि कम से कम, अ, सभी स्टेक होल्डर्स से चर्चा करने के बाद दोबारा ड्राफ्ट आए और तब उस पर विचार किया जाए।
जो लोग इसकी मुखालफत कर रहे हैं, जो लोग इसकी का विरोध कर रहे हैं, शुद्ध रूप से उनके दिमाग में कहीं ना कहीं सियासत की सोच भरी हुई है। वो सियासी, ए, सोच के माध्यम से देश में भ्रम और भय का माहौल पैदा करके उस पर सियासी रोटियां सेकना चाहते हैं। लेकिन एक बात समझने की ज़रूरत है, जो लोग ये काम कर रहे हैं उन लोगों को थोड़ा सा अपने खुले दिमाग से सोचना चाहिए, अपने संकुचित विचारों से ऊपर उठ करके सियासी विचारों से ऊपर उठ करके इसको जो है वो राष्ट्रीय और राष्ट्र धर्म के रूप में देखें।
लोकसभा में हमने कुछ सवाल उठाए हैं, प्रश्न जरूर उठाए हैं, जिसका उत्तर मिला नहीं है। गृहमंत्री जी ने शायद शिवसेना छोड़कर हर एक पार्टी और सदस्य के माध्यम से सदस्य ने जितने सारे सवाल उठाए, उत्तर देने का प्रयास किया, ऐसे मैंने सुना। पता नहीं शिवसेना ने शिवसेना ने जो प्रश्न उठाए हैं उसका उत्तर मिला या नहीं मिला, और हमने जो प्रश्न उठाए वो ये हमारी किसी की निजी बात नहीं है, पूरे देश की बात है। और पहले तो एक भ्रम, जिस भ्रम में देश जी रहा है कि शायद भाजपा एकमेव पार्टी ऐसी है, ऐसी है कि जो, जो, जो भी कहे और जो भी करे सिर्फ वही देश के लिए अच्छा होता है और बाकी जो भी है अन्य सारे है वो देशद्रोही है। ये भ्रम है, इस भ्रम में अब हमें नहीं रहना चाहिए।
मैं धन्यवाद जरूर करूँगा जनता दल यूनाइटेड के तमाम सांसदों का, माननीय मुख्यमंत्री जी का, कि उन्होंने इस बिल की गंभीरता को समझते हुए जिस तरीके से लोकसभा में इस बिल को पारित करने के लिए अपना समर्थन दिया, पुनः एक बार एनडीए की एकजुटता इस बिल के माध्यम से देश की जनता के सामने आई, तो उसके लिए मैं जनता दल यूनाइटेड का धन्यवाद जरूर करूँगा।
आप देखे होंगे कि जिस प्रकार से नीतीश कुमार जी ने फिर से धोखा देने का काम किया, इसके पक्ष में वोट डालने का काम किया, बल्कि उनके पार्टी के जो हाउस लीडर हैं उन्होंने ए टू जेड जो अमित शाह जी की जो वक्तव्य है उसी बात को दोहराया। तो इनका तो पब्लिक कमिटमेंट था कि 370 का मामला हो या ट्रिपल तलाक का मामला हो या एनआरसी का मामला हो या नागरिक संशोधन बिल का मामला हो, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। लेकिन आज सत्ता के लिए, कुर्सी के लिए उन्होंने कॉम्प्रोमाइज किया। तो बिहार की जनता, देश की जनता देख रही है, इनको जवाब मिलेगा।
चाहे अफगानिस्तान से आए हुए सिख परिवार हों, चाहे पाकिस्तान से आए हुए हिंदू, गैर मुस्लिम हिंदू, सिख, ईसाई जो भी हैं, चाहे बांग्लादेश से, दुनिया देख रहा है आज मीडिया के जमाने में ये विपक्ष किसको गाली दे रहे हैं, किसको फुसला रहे हैं, किसको धोखा दे रहे हैं। विपक्ष को धूल चटा देगी इस देश की जनता। अगर इस गैर मुस्लिम जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में है, उनकी दुर्दशा के साथ भारत की सरकार अगर खड़ी है और कांग्रेस और विपक्ष ने अगर विरोध राज्यसभा में किया तो देश की जनता दिखा देगी।
जो भारत का संविधान है उसका जो प्रियम्बल है वो उसकी जान है। उसको उन्होंने कहा बी द पीपल, उसको बदल दिया उन्होंने। हाँ, इससे बड़ी घटना कोई नहीं हो सकती। और वो जो बयान कर रहे हैं, ये कह रहे हैं, यानी देश जो है वो आपको मालूम होना चाहिए, देश ना बटे इसके लिए जान दे दी लोगों ने, लाखों लोगों ने। और ये जो कल हुआ है इतिहास में काले अक्षर, काले अक्षरों में लिखा जाएगा।